हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको एक उपाय बताने जा रहा हूँ। यदि इस उपाय को आप करते हैं, पूरे वर्ष में कभी भी करते हैं, तो आपके सारे काम सिद्ध होंगे। जो कुंवारे हैं उनके विवाह के योग बनेंगे। यदि आपको शारीरिक, मानसिक, आर्थिक, पारिवारिक कोई भी समस्या है तो उसका समाधान इस उपाय को करने से हो जाएगा। हम करते नहीं हैं, इसीलिए हम दुखी होते हैं। यदि हम छोटे-छोटे उपाय भी करते हैं तो हमें लाभ अवश्य मिलते हैं। ऐसा होता ही नहीं कि हमें लाभ ना मिले, लेकिन हम करते ही नहीं हैं। हम हमारी भौतिक इच्छाओं के प्रति इतने व्यस्त हैं कि हम ईश्वर का ध्यान थोड़ी देर भी नहीं करते हैं और फिर हम ज़बरदस्ती दुखी भी होते हैं। अभी अधिक मास चल रहा है, इसे पुरुषोत्तम मास कहते हैं, अर्थात भगवान विष्णु का महीना कहते हैं। मलमास दुखी होकर भगवान के पास गया और भगवान ने कहा कि यह महीना अब मेरा हो गया, जो भी इस महीने में मेरा ध्यान करेगा उसके सारे कार्य वैसे ही सिद्ध हो जाएंगे। तो आज उपाय जो बता रहा हूँ यह भगवान विष्णु का ही है। और इस अधिक मास में अर्थात 18 सितंबर 2020 से 16 अक्टूबर 2020 तक यह महीना चलेगा। इस महीने में यह उपाय अगर 15 दिन भी करेंगे, विशेषकर एकादशी हो, अमावस्या हो, पूर्णिमा हो, तब तो इसके विशिष्ट लाभ मिलेंगे ही। और अन्य दिनों में भी प्रत्येक अधिक मास का दिन अपने आप में महत्व रखता है। लोग तो इस महीने में संकल्प लेते हैं कि मैं यह भोजन ही पूरे महीने करूंगा, इतना ही खाऊंगा, व्रत करूंगा और बहुत से नियमों का पालन करूंगा, सदाचार से रहूंगा। तो लोग तो इतने व्रत तप इस महीने में करते हैं। आपको केवल यह साधारण सा उपाय करना है। यदि आप इसे करते हैं तो लाभान्वित अवश्य होंगे। और इसके अलावा भी अन्य महीनों में भी इस उपाय को करेंगे तब भी आपको लाभ अवश्य मिलेगा। आपको कुछ नहीं करना है, सामान्य सा एक मंत्र है, लेकिन यह विश्व का जितना भी सार है इसी मंत्र में है, विष्णु गायत्री, अर्थात ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्।
इसे मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा। ॐ नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। एक माला प्रतिदिन करें या इस पूरे महीने में पंद्रह दिन भी करेंगे तो आपके सारे कार्य सिद्ध होंगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। लेकिन पूरी तल्लीनता से मन से करना है, मंत्रों को गिनना नहीं है। यदि आपका ध्यान मंत्र को गिनने में चला गया, एक माला एक सौ आठ मंत्र, आप तुलसी की माला ला सकते हैं या अन्य कोई सामान्य माला है, उस माला पर भी इस मंत्र का ध्यान करें, भगवान विष्णु का ध्यान करें। ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। इसके साथ ही प्रतिदिन यदि आप भगवान कृष्ण के दर्शन भी करते हैं, आसपास में कहीं मंदिर है वहाँ जाते भी हैं, तो वहाँ पर इस मंत्र को करें, एक माला करें तो और बढ़िया। और वहाँ जाकर आप दो मुट्ठी साबुत चावल भी अवश्य भगवान को चढ़ाकर आवें, इससे भी आपको श्रेष्ठतम लाभ मिलेगा। तो इसे भी करना ना भूलें। तो आज मैंने आपको बताया कि यह पुरुषोत्तम मास, अधिक मास चल रहा है। हमारा चांद्र वर्ष तीन सौ चौपन दिन का होता है, जैसे आप चैत्र वैशाख मानते हैं। और सौर वर्ष जो होता है, जिसे सूर्य संक्रांति में हम देखते हैं, एक राशि से दूसरी राशि पर जब सूर्य प्रवेश करता है, इस प्रकार से पूरे वर्ष का यदि गणना करें पूरे वर्ष की तो तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं सौर वर्ष में, और चांद्र वर्ष तीन सौ चौपन दिन का ही होता है। अंतर कितना हुआ? ग्यारह दिन का। यह ग्यारह दिन का अंतर तैंतीस महीनों बाद, बत्तीस महीनों बाद एक अधिक मास पंचांग में आ जाता है, जिसे हम मलमास भी कहते हैं, अधिक मास भी कहते हैं, पुरुषोत्तम मास भी कहते हैं। और इस महीने में भगवान विष्णु की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। और जो कुंवारे हैं या जो दुखी हैं, जीवन में किसी न किसी बात को लेकर परेशान हैं, इस उपाय को करेंगे, निश्चित तौर से उन्हें लाभ मिलेगा। और वैसे भी इस महीने में भगवान विष्णु का ध्यान अवश्य करना चाहिए। यदि इस महीने में आप व्यस्त हैं, बिजी हैं, तो आप इस उपाय को इस महीने के बाद भी कभी भी जब आपकी इच्छा हो अवश्य करें, आपको लाभ मिलेंगे, आपके सारे कार्य सफल सिद्ध होंगे। भगवान विष्णु के इस गायत्री मंत्र का पाठ यदि आप वैसे भी नियमित करते हैं तो व्यक्ति को जीवन में कोई परेशानी नहीं आती है, और यदि आती भी है तो वह यदि बड़ी परेशानी है तो छोटे रूप में होकर सिमट जाती है। तो ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्, इसको अवश्य जपें, एक माला प्रतिदिन अवश्य करें।
कहीं कहीं शास्त्रों में महिलाओं के लिए विशेष लिखा गया है कि ओम का उच्चारण ना करें, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। यदि आपको शंका है तो आप नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्, इसका पाठ करें। लेकिन आप ओम को भी उच्चार उच्चारण में ले सकते हैं। ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। और यदि भगवान कृष्ण, ठाकुर जी, विष्णु, जगदीश भगवान या कृष्ण के कोई भी अवतार स्वरूप हैं, वराह अवतार है, तो वहाँ ऐसा कोई मंदिर है, वहाँ पर भी यदि आप जाते हैं तो दो मुट्ठी चावल, साबुत चावल जिसमें जीव जंतु ना हो, ऐसे चावल उस मंदिर में अर्पण करके अवश्य आएँ। और यदि उन चावलों को आप हल्दी से यदि पीला कर लेते हैं तो और बढ़िया। यदि आप पीली पोशाक पहनकर जाते हैं तो और बढ़िया। यदि आप भगवान विष्णु को भी पीले पुष्प चढ़ाते हैं तो और बढ़िया। चावल भी पीले कर कर चढ़ाते हैं तो और बढ़िया। सारे काम सफल सिद्ध होंगे। यदि इस उपाय को करेंगे तो और भी जीवन में जितनी भी समस्याएं आ रही है उनका समाधान होगा। कोई भी विघ्न है, कोई समस्या है तो इस उपाय को अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।